Hello friends, PS electronics YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम एक 5 पिन सॉकेट और 3 स्विच में connection karna बताऊंगा। चलिए टाइम वेस्ट किए बिना बोर्ड में connection karna शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में वायर को कनेक्ट करेंगे। देखिए इस तरह का वायर ले लेना है और स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में कनेक्ट कर देना है। देखिए इस तरह करके कनेक्ट कर देना है स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में। फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो PS electronics को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे न्यू न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अब हम स्विच को और 5 पिन सॉकेट को एक साथ कनेक्ट करेंगे। देखिए स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल में वायर को कनेक्ट करेंगे। देखिए स्विच और सॉकेट को एक साथ कनेक्ट कर दिया है। इससे हमारा सॉकेट स्विच पर डिपेंडेबल होगा और हमारा ऑन ऑफ होगा। ये जो स्विच हमारा दोनों खाली है, इसमें हम एलईडी बल्ब लगाएंगे जो हमारा connection बाहर की तरफ जाएगा। चलिए हम एलईडी बल्ब के होल्डर को लगा लेते हैं। देखिए ये जो दोनों ब्लैक वायर है इसको एक साथ 5 पिन सॉकेट में कनेक्ट कर देंगे। 5 पिन सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया और रेड वायर को स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल में कनेक्ट करेंगे।
एक और हमारे पास जो रेड वायर है स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल में कनेक्ट कर देंगे। देखिए कनेक्ट कर दिया। अब हम इसमें मेन फेज की वायर कनेक्ट करेंगे। देखिए हमारा मेन फेज की न्यूट्रल वायर है, इसमें हम वायर को कनेक्ट करते हैं। देखिए मेन फेज की वायर को हम 5 पिन सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया। और ये जो स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में वायर कनेक्ट किया था, ये हमारी मेन फेज की वायर है। हमारे बोर्ड में कंप्लीट वायरिंग हो गई है। बोर्ड में पावर देकर चेक करते हैं। देखिए मैंने बोर्ड में पावर दे दिया है। अब हम 5 पिन सॉकेट को चेक करते हैं। देखिए हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है। अब हम इसी तरह एलईडी बल्ब को भी होल्डर में लगाकर चेक करते हैं। देखिए मैंने होल्डर में एलईडी बल्ब को लगा दिया है। देखिए ये connection भी हमारा सही है और इस होल्डर को भी हम चेक कर लेते हैं। देखिए इस होल्डर में भी बल्ब लगा लिया। अब इसको भी हम चेक करते हैं। देखिए हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है, एक connection भी हमारा सही है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।